Hello friends, tech bear channel में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं जो Miui 12.5 की जो अपडेट है Poco X2 में आ चुकी है, तो ये आपको करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। वैसे तो नहीं करनी चाहिए तो ऑप्शन नहीं है, क्योंकि जब आई है तो आप करेंगे ही। लेकिन मेरा जो सबसे बड़ा इशू ये है कि जब से ये अपडेट आई है तब से फ़ोन बहुत ज़्यादा लैगिश सा हो गया है। आप हर जगह लैग देखेंगे। तो जो इन्होंने स्टेबल अपडेट दी है OTA के थ्रू, बट स्टिल ये जो है बहुत ज़्यादा ही लैग कर रहा है पहले की तुलना में। मैं वैसे भी 12.1 से परेशान था, लेकिन अब 12.5 तो इतना ज़्यादा लैग कर रहा है जिसका कोई इशू ही नहीं है। अब इन्होंने बताया है कि क्या क्या आपको दिया है, तो इन्होंने अपनी तरफ से ये बताया है कि ये जो 12.5.1 की अपडेट है, इसमें सिक्योरिटी पैच की जो अपडेट है वो आप देख सकते हैं 1 जून की है। इसके अलावा इसका जो miui का वर्जन है 12.5.1 है, आप देख सकते हैं कि इसका miui का लोगो चेंज है। अब इन्होंने जब आप रीस्टार्ट करेंगे तब आपको एक ट्यून चेंज मिलेगी और इसमें एक बाय डिफ़ॉल्ट थीम दे दी है। अगर आपका कोई पुराना वॉलपेपर है तो वो चेंज हो जाएगा और कुछ इस तरह से माउंटेन की बाय डिफ़ॉल्ट थीम दी गई है। इसके अलावा इन्होंने क्या किया है, जो आपको मेजर दो चीज़ें बताई है कि हमने इस अपडेट में की है, लेकिन इसके अलावा थोड़ी छोटी मोटी चीज़ें और की है, मैं आपको इस वीडियो में आगे बताऊँगा। तो हम देख लेते हैं वो इन्होंने क्या बताया है कि क्या किया है। तो हम चेक करते हैं व्हाट्स न्यू पे। व्हाट्स न्यू पे इन्होंने बताया कि सिस्टम में ये ये चेंजेस है और नोट्स में इनकी जो नोट्स की एप्लीकेशन है वो बिल्कुल गूगल की जो कीप नोट्स है उसकी तरह हो चुकी है। तो आप देखेंगे अब उसमें जैसे टिक मार्क का ऑप्शन आ चुका है, वेब पेज को सेव करने का ऑप्शन आ चुका है, सभी कुछ आ चुका है। तो आप पढ़ सकते हैं नोट्स की नोट्स के अगर आप नोट्स यूज़ करते हैं नोट्स के एप्लीकेशन में क्या क्या चेंजेस है। इसके अलावा इन्होंने रिस्पॉन्स गेस्चर ऐड कर दिया है। और इन्होंने सबसे बड़ा जो चेंज मुझे सबसे अच्छा जो लगा, या मैं बहुत बुराई कर चुका हूँ, इसके अलावा मुझे सबसे अच्छा जो लगा वॉल्यूम बटन का चेंज, जो कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से। अगर आपको जैसे वन प्लस के फ़ोन में बटन होता है, अगर आपको डी एन डी मोड में जाना है तो आप यहाँ पर करके डी एन डी मोड में सीधा जा सकते हैं, तो आपकी कॉल्स वगैरह साइलेंट हो जाएगी। तो और इस, इस प्रकार से इन्होंने बिल्कुल ये जो है वॉल्यूम बटन बिल्कुल चेंज कर दिया है। तो आप इसको कुछ इस तरह से देख सकते हैं। इसके अलावा इन्होंने जो चेंजेस किए हैं वो कुछ इस प्रकार है कि आपका एक जो रीस्टार्ट होता है फ़ोन उस टाइम ट्यून चेंज हो चुकी है, आपका वॉलपेपर चेंज हो चुका है, थीम चेंज हो चुकी है। इसके अलावा इन्होंने खास चेंजेस नहीं किए, कुछ एनिमेशंस वगैरह में चेंजेस किए हैं। अगर आप वो देखना चाहते हैं तो उसके लिए मेरी नेक्स्ट वीडियो देखिएगा, क्योंकि वो छोटे मोटे चेंजेस है तो इस वीडियो में इंक्लूड नहीं करना चाहूँगा। इसके अलावा इन्होंने परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा, अगर आप अंतुतु स्कोर आप कंपेयर करेंगे तो वो अब पहले से भी लो आएगा, 12.1 से भी लो आ रहा है। और इसके अलावा इन लैगिश बहुत ज़्यादा है, बैटरी ड्रॉप बिल्कुल भी नहीं है, कैमरा इशू बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन लैगिश बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा है। तो ये थी जो Miui 12 की मैं आपको सेटिंग्स की मेन्यू दिखा देता हूँ कि किस प्रकार से आप सेटिंग्स आपको दिख रही है, कुछ इस तरीके से है। और जो नोट्स है आपका नोट्स कुछ ज़्यादा ही अच्छा हो गया कि अब आपको कीप, जैसे मैं अपने नोट्स के लिए कीप नोट्स रखता था, अब मुझे कीप नोट्स की भी ज़रूरत नहीं है, टिक मार्क वगैरह सब कुछ ऑप्शन यहाँ पर आ चुके हैं।
Miui 12.5 में इन्होंने वादा किया था कि हम आपको जो सिस्टम की जो बाय डिफ़ॉल्ट इंस्टॉल्ड ऐप्स होती है, जो प्री लोडेड होती है, वो हम अनइंस्टॉल का ऑप्शन देंगे। उन्होंने ऑप्शन तो दे दिया, लेकिन उसमें अभी अभी भी हम अनइंस्टॉल नहीं कर पा रहे हैं। तो ये आपको जो ऑप्शन है ऐप्स के अंदर मिल जाएगा अनइंस्टॉल सिस्टम ऐप्स का, लेकिन आप इसमें कोई सी भी अभी सिस्टम ऐप अनइंस्टॉल नहीं कर पाएंगे, पता नहीं क्यों, जबकि इन्होंने कहा था कि 12.5 में हम ही दे देंगे। इसके अलावा आप चाहें तो अपने सिस्टम ऐप्स को डिसेबल कर सकते हैं यहाँ पर जाकर, और चाहें तो वापस इनेबल भी कर सकते हैं। अगर आप इसको जाएंगे इसमें मैनेज होम स्क्रीन शॉर्टकट में, तो आप इसको डिसेबल और इनेबल कर पाएंगे, लेकिन डिसेबल से सिर्फ यही है आपकी रैम नहीं खाएगा, लेकिन अभी अनइंस्टॉल करने का ऑप्शन अभी भी आपको नहीं दिया गया है, तो ये अभी बहुत दुख की बात है। इसके अलावा इन्होंने जो है डार्क मोड जो है शेड्यूल करने का ऑप्शन दे दिया है। अगर आप चाहें तो डार्क मोड को डार्क मोड को टाइम के हिसाब से भी शेड्यूल कर सकते हैं, और चाहें तो इसमें एक और इनको इन्होंने शेड्यूल ये दिया है कि अगर आप चाहें तो ऑटोमेटिकली सनलाइट के हिसाब से ये एडजस्ट हो जाएगा। इसके अलावा इन्होंने जो सबसे बड़ा फीचर दिया है, जो लोग नोटिफिकेशन बार में जो बग था वो अब दूर हो चुका है। अगर आप इसको नीचे करेंगे तो अब आप इसको राइट लेफ्ट साइड से भी कर सकते हैं, जबकि आपको पहले से लेफ्ट साइड से सिर्फ नोटिफिकेशन पैनल खुलता था और राइट साइड से कंट्रोल पैनल खुलता था। अब आप इसको इसके बीच में स्वाइप कर सकते हैं कुछ भी। और यहाँ पर जो ब्राइटनेस की बार है वो स्टेबल कर दी है, पिछली अपडेट में आ गई थी तो इसको बताने का भी कोई सेंस नहीं है। इसके अलावा इन्होंने कैमरे में कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं किए, कैमरे के एप्लीकेशन में सिर्फ इन्होंने जो लाइव टाइल्स ऐड की है। इसके अलावा इन्होंने जो सेटिंग ऐप में जो चेंज कुछ चेंजेस किए हैं वो जो एक्सेसिबिलिटी में जाकर कुछ ऑप्शंस ऐड किए हैं और उनके सिर्फ जो एनिमेशन है वो चेंज किए, तो खास कोई चेंजेस नहीं है। इसके अलावा अगर बात की जाए नेटवर्क वगैरह की, सब कुछ सेम है, कुछ इंप्रूवमेंट नहीं है। बल्कि मैं तो कहूँगा कि जो अप अपग्रेड है ये डाउनग्रेड है। फ़ोन बहुत ज़्यादा लैगिश सा हो गया है। अगर आपका भी फ़ोन लैगिश सा है या आपको भी कोई इशू आ रहा है तो आप नीचे कमेंट कीजिए। इसके अलावा इसमें जो मुझे ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम लगी, जो व्लॉग मोड है, अगर आप उसमें व्लॉग मोड में कोई वीडियो शूट कर रहे हो सेव नहीं हो पा रही हो, पता ही नहीं क्यों, तो ये इनका बड़ा बग हो सकता है। अगर ये आपको भी सेम बग आ रहा है तो नीचे कमेंट करना ना भूलें। इसके अलावा कई यूज़र्स का मैंने जो है ना फोरम है उसे पढ़ा है कि कैमरा डेड हो चुका है इस अपडेट के बाद में, तो अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ है तो नीचे कमेंट करना ना भूलें ताकि दूसरों को हेल्प मिल सके। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम।